तो दोस्तों अगर आप भी यहां पर Realme का device यूज करते हैं तो यहां पर काफ़ एच्छी good news आ रही है Realme UI 4.0 के new update के लिए अगर आप Realme का यहां पर Realme GT 2 device यूज करते हैं या फिर Realme की यहां पर GT Neo 3 जो है device को यूज करते हैं तो finally काफ़ एच्छी good news आ रही है अब आज की इ early access का जो यहां पर beta trial version ने उसको यहां पर release कर दिया गया है तो वीडियो को आप complete देखेगा मैं बात करने वाला हूं इसी new update के बारे में और अगर आप इस चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon पर click करके all पर click कर लिजेगा तरकि future में जब भी हम वीड trial version के लिए वेट कर रहे हैं तो यहां पर finally realme GT Neo 3 यूज कर रहे हैं या फिर realme GT 2 5G को यूज कर रहे हैं तो दोनों ही डिवाइस के लिए यहां पर जो beta early access जो यहां पर जो है वर्जन है उसको यहां पर release कर दिया गया है अब दिखें मैं सबसे परले information जो दिखाता हूं सब मदब आप 3 यूज करते हैं मदब यहां पर normal variant या फिर आप 150 watt का जो डिवाइस है उसको आप यूज करते हैं तो दोनों ही डिवाइस में यहां पर जो Android 13 का जो major update है वो यहां पर rollout होना start हो चुका है फिलाल आप मेरी home screen पर देख सकते हैं ठीक है Android 13 जो early access का यहां पर जो व a.15 का version जो है होना compulsory है ठीक है तब ही आप जो इस form को fill up कर सकते ठीक है तो आपको setting में चले जाना है software update में चले जाना है जो की process आप देख सकते हैं home screen पर आपको दिख रहा होगा ठीक है इतना कर लेना है बाइद वए in case अब आपको यह update समझ भी नहीं आता है तो आप इसक के दूसरी device के बारे में जो किया है realme GT2 5G ठीक है तो realme GT2 5G जो device है इसमें आप देख सकते हैं यहां पर जो वर्जन रिलीज कर गया है इसके लिए बीटा जो वर्जन है उसको release कर दे गया है इसके लिए जो eligibility वह 8.20 का version होना चाहिए जो के realme 3.0 का ठीक है अगर आपके प setting में चले जाना है software update में trial version में चले जाना है इन प्रोसेजर को follow कर लेना है कहीं न कहीं जो है आपको जो latest version जैसे ही rollout होगा तो उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा I hope इस वीडियो की तुरू आपको समझ में आ गया होगा कि दोनों ही device में update को कैसे लेना है और यह जो update release के गया है भी फिलाल से दो डिवाइस के लिए जो है अगस्त का यहाँ सेतमबर का जो update हो रिलीज के गया है वीडियो को आप चलूर से लाइक केजिए शेट केजिए मिलते नेक्स शीडियो में so thank you so much